20 years के 20 के आसक्वास आप हो तो सबको कह रहो लड़कों को लड़कियों को दो तरीके हैं अपनी लाइफ जीने के पहला तरीका मैं बताता हूं आप 20s में हो ये तो जवानी के दिन है ये तो हसने खेलने के दिन है छोड़ो पढ़ाई बढ़ाई एश करो ठीक है ये तरीका है कर सकते हो खूब आश करो दिन में दस सेल्फी लगाओ इंस्टाग्राम पर लाइक्स गिनो बैठके सारा दिन क्योंकि भाई लाइक तो मेरे 25 लाइक आ गए मेरे 75 लाइक आ गए पाटी करो रोज दारूपी हो ठीक है नहीं सुनो अभी सुनो पूरी पाटी करो माक्स वाक्स एंट्रेंस एक्साइम छोड़ो यार कुछ ना कुछ तो लाइफ में होई जाता है यह पापा मम्मी बकवास करते रहते हैं यह रिलाइबल क्लासेज वाले क्या बोल रहे हैं यार मेरी एज है मैं इंजॉय कर रहा हूँ इंजॉय करने की एज खुद की चली गई अब मेरे से जैलस हो रहे हैं मेरे दोस्त हैं मैं उनके साथ पार्टी करना चाहता हूँ खुब पार्टी करो टीवी देखो छे-साथ गंटे रोज यूट्यूब पे तीन गंटे धिन चैक फ हैं हम अभी कर रहे हैं लोग पागल है जो इतना करियर बना रहे हैं हमने तो खुदी जीवन का मंत्र सीख लिया है कि टेंशन नहीं लेने का एश करो यह कर सकते हो आप करो ठीक है पूरा ट्वेंटी यह करो ठीक है फिर पते क्या होगा फिर आप थर्टी के हो जाओगे रो करियर की प्लाइनिंग कियोगी उनकी अच्छी नौकरिया लग गई होंगे आपके पास नौकरी नहीं है आप थर्टी के हो गए आपके मम्मी पापा जाके हाथ जोड रहोंगे भई मेरे बच्चे की नौकरी लगवा दो आप खुच जाके बोलोगे मेरी कोई तो जॉब द आप फॉट्टी के हो जाओगे आपके पास कोई पैसे नहीं बचे होंगे क्योंकि आपने बड़ी सिंपल सी नौकरी की थी आपके पास अच्छी नौकरी तो थी नहीं तो एट फॉट्टी पे आपके पास कोई पैसे नहीं है और बच्चे जा रहे हैं स्कूल की फीस जोड़ा चाहिए 40 में आप लोन लोगे कि मैं घर लिलूं उसकी एमाई चल रही है तो अब आपके पास उधार भी चड़ गया है फिर आप 50 के हो जाओगे तो अब यह उधार चड़ा हुआ है पैसे 0 है फिर आप बुड्डे होने लग रहे हो फिर आपकी वो जो जवाब है हो भी चलि जाएगी फिर आप रिटायर हो जाओगे रिटार्मेंट के पास आपके पास पैसे नहीं है अपने बच्चों के आगे हाथ फिला ओगे राइट बिमार ओगे तो टेंशन करो के मेरे अपस डॉक्टर के अच्छे इलाज कराने के पैसे नहीं है बेकार हॉस्पिडल में जाके लाइन में लगे रहोगे जैसे तैसे 60, 70, 80 होके वेट करोके मरना है ये एक जीने का तरीका है पर 20's में आपने आश किया है समझे उसके बाद बिल देते रहोगे पूरी लाइफ लेकिन 20's में बॉस क्या हमने इंस्टाग्राम पे फोटो लगाई जब हॉस्पिडल का इलाज देने के पैसे नहीं होंगे तब ये याद करना कि मैंने तो लेकिन इंस्टाग्राम की सेलफी तो बड़ी इच्छी थी यार ये कर सकते हैं ये है प्लान A या दूसरा प्लान बना लो प्लान B कि बॉस मैं मैंनत करूँगा 20 से 30 जम के इतनी मैंनत करूँगा जितनी कि मैंने आज तक कभी की नहीं क्योंकि मुझे बेस्ट जगा जाना है और अभी मौका है अभी वो ले रहे हैं अभी एक्जाम हो रहे हैं आप 40 पे थोन दे सकते हो अभी मेरे को अच्छी जगा जाना है अच्छी पोस्ट लानी जो भी आपका सपना है वो मेरे को करना है वो मैं करूँगा और फिर मी जब सिक्यूर जॉब लग जाएगी फिर मैं मनी की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी घरवर ठीक हो जाएगा 30 में मैं पैसे सेफ करूँगा आप 30 में पैसे सेफ करोगे अपने आसेट्स बनाओगे mutual funds लोगे घर लोगे वो इन्वेस्ट करोगे वो और पैसा बना के आपको देंगे FDs से आपको interest आएगा आप 40 में पहुँचो के आपके खर्चे बढ़ेंगे लेकिन आपके पास इनाफ पैसे है सब कुछ हो जाएगा 50-60 तक वो पैसे और जाएगे फिर आप रिटायर भी होगे तो आपको किसी के मोहताज नहीं हो आपको अगर कोई medical होगा तो आप best hospital जाओगे आप travel करोगे आप दुनिया घूमोगे मरोगे फिर भी मनना सबको है एक life ये भी हो सकती है अब आपको चुनना है कि ash वाली life 20s वाली चाहिए या 20s के रगड़े वाली life चाहिए कहने की बात ये है कि ये जो 20 का साल है ना दशक ये बहुत important है ये 30 से 70 तक या तो इसका आपको इसका फल खा सकते हो आप या 30 से 70 तक आप इसका बिल भर सकते हो अब एज जवानी की एज ऐसी है कि लगता कि यार सब मस्ती भी अभी करनी है तो समझ नहीं आता क्या करना है इसलिए मैं आपको clear करके दे रहो कूं कि मैं भी 44 का हो जाऊंगा और अब मैंने मैं रिलाइस किया कि यार ये मेरे जितने बैच में जितने स्कूल में जिन्होंने 20s में रगडा खाया वो भी टेंशन प्री है और जिन्होंने खूब आश की उस तेम पे खूब गूमे बाइक्स पे इदर उदर वो आज भी धक्के खा रहे हैं और धक्के खाते रहेंगे अब कुछ नहीं कर सकते हैं तो इस तिंग इस फर्स फिंग आई लर्ट राइट विच मैं आपको डराना नहीं चाहता लाइफ के बारे में पर जीवन में कश्ट तो है ये तो गौतम बुद्धा ने काया मैंने नहीं का लाइफ इस सफरिंग जीवन में आप सोचते हो ना कि हम लोग ये चाते हैं कि कश्ट ना हो मेहनत करने में कश्ट होता है चाहे वो पढ़ाई की हो चाहे वो जिम जाना हो चाहे वो कुछ भी करना हो वो कश्ट डायक चीज़े हैं हमें लगता है पेन ना हो कश्ट ना हो और हम कैसे तैसे अपनी लाइफ गुजार लेगा पर जो आदमी एक्सरसाइज नहीं करता उसकी हेल्थ खराब हो जाती है तो वो ही आश जो उसने करी वो ही उसको बाद में दुख देती है हमें लगता है कि एक घर हो जाए बड़ा मजह आजया गार आप घर लेते हो वही घर जो आपको सुक देता एक दिन उसका फलश करां जब जाता तो आपको दुख भी देता है जो चीज लाइफ में आपको खुशी देती है वो ही चीज आप देखो दुख भी देती है आप 20's में आश्ट करोगे वो बाद में आपको दुख होगा और जो चीज आपको दुख देती है वो बाद में सुख भी देती है ये 20's में कोई नहीं बताता ये बात लोग समझते है, 70s में जाके बाबा वगएरा के साथ बैठके तब इस ग्यान का कोई फाइदा ही नहीं है तब वैसी मरना है अब क्या फाइदा हुआ सीखने का spirituality वगएरा में को लगते हैं पहले सिखानी चाहिए बाद में सीखते हैं जाके क्योंकि आदा आपका माइंड उसी लिए भाग रहा है आपको ये प्रेपरेशन नहीं करनी क्योंकि आपको लग रहा है कौन ये बेडा उठाए मेरे को इससे दूर रहना है लेकिन यही आपको सुख देगा बाद में और जिस चीज़ से आप भाग रहे हो और आप सोच रहे हो कि आज मुझे सुख मिल रहा है कि मुझे वो काम नहीं करना पड़ रहा मेरे को दो घंटे और सोने को मिल रहा है मेरे को दो घंटे और पार्टी करने को मिल रहा है वो आपको कल दुख देगा ये चीज़ ज़रूर रयाद रखना एक और यह बहुत लोग गलती करते हैं, और फिर सुचते हैं, यार, geniuses का होता है, इस exam में, ये सारे exam जो हैं, ये तो बड़े लोग genius होते होंगे, ऐसा कोई genius नहीं है, सर से पूछो कितने ordinary बच्चों का हुआ, कितने बच्चों का लगता है कोई chance नहीं होने का, बस उन्होंन आप आई गए हो तो सोच लो कि मुझे करना है मेरे को यह 10 साल जो है आगे के वेस्ट नहीं करने चाहे हैं मेरी सुनो या किसी और की सुनो बट वेस्ट बद करना है यह टाइम क्योंकि यह टाइम निकल जाता है जैसे सैंड ग्लास होता है उपर से रेत गिरती रहती है यह पिचरे देखते देखते भी जा सकता है और पढ़ाई करते करते भी जा सकता है पढ़ाई करना थोड़ा कश्ट है लेकिन फिर 50 साल आपको बिल देना है यह 50 दाल आपको फल खाने है आई थिंग आंसर बहुत क्लिर है आपको